नमस्कार, jansatya news में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आशिमा त्यागी। नरेंद्र मोदी जब से पीएम बने हैं तब से ये पहला साल है जब वो किसी भी विदेशी दौरे पर नहीं गए हैं। PM मोदी 2019 में साल के 35 दिन विदेश में गुजारते हैं, लेकिन इस बार कोरोना ने पीएम की विदेशी दौरे पर ब्रेक लगा दिया है और इस वजह से साल के 365 दिन वो भारत में ही रहे और हर दूसरे दिन टीवी पर दिखाई दिए। देखिए रिपोर्ट।
PM मोदी के विदेश दौरे पर लगा ब्रेक। कोरोना ने विदेशी दौरे पर लगाया ब्रेक।
जनता कर्फ्यू यानी जनता के लिए, जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू।
मोदी अकेले नहीं हैं जो कोरोना की वजह से विदेशी दौरों पर नहीं जा पाए। उनकी तरह कई देशों के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री भी हैं जो कोरोना की वजह से इस साल एक दो देशों के ही दौरे पर गए। PM मोदी का आखिरी विदेशी दौरा 13 से 15 नवंबर 2019 में ब्राजील का था। उस समय मोदी ब्रिक्स में शामिल होने गए थे। 106 देशों तक पहुंचे मोदी। मोदी को प्रधानमंत्री बने 6 साल 7 महीने हो चुके हैं। मोदी ने 26 मई 2014 को पहली बार और 30 मई 2019 को दूसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। प्रधानमंत्री ऑफिस के मुताबिक 2014 से लेकर अब तक PM मोदी 59 बार विदेश के लिए रवाना हुए हैं। इस दौरान उन्होंने 106 देश, इसमें 2 या उससे ज्यादा दौरे की यात्रा की गई है। दिसंबर 2018 में लोकसभा में सरकार ने प्रधानमंत्री के विदेशी यात्राओं पर होने वाले खर्च का ब्यौरा दिया था। इसके अलावा प्रधानमंत्री ऑफिस की वेबसाइट पर भी पीएम की यात्राओं के खर्च की जानकारी है। इन दोनों को मिला दे तो अब तक मोदी की विदेशी यात्राओं में 2156 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च हो चुके हैं। हर साल 400 करोड़ से ज्यादा खर्च। मोदी जब से प्रधानमंत्री बने हैं तब से अब तक 59 बार विदेश यात्रा कर चुके हैं, यानी हर साल कम से कम 10 से ज्यादा बार विदेश यात्रा पर जाते हैं। मोदी की विदेश यात्राओं पर भी हर साल औसतन 430 करोड़ रुपए खर्च होते हैं। मोदी जब से प्रधानमंत्री बने हैं तब से 230 दिन विदेश में रह चुके हैं, यानी हर साल औसतन 40 दिन।
मनमोहन के दौरों पर 1346 करोड़ रुपए हुए थे खर्च। मनमोहन सिंह 2004 से लेकर 2014 तक प्रधानमंत्री रहे। इन 10 सालों में उन्होंने 73 बार विदेश दौरे किए। इसमें से 35 दौरे पहले कार्यकाल यानी 2004 से 2009 के बीच और 38 दौरे दूसरे कार्यकाल यानी 2009 से 2014 के बीच किए। दिसंबर 2018 में जब सरकार ने प्रधानमंत्री मोदी के विदेश दौरों पर होने वाले खर्च का ब्यौरा दिया था, तो उसमें मनमोहन सिंह के दूसरे कार्यकाल में हुए खर्च के बारे में भी बताया गया था। इसके मुताबिक मनमोहन सिंह के दूसरे कार्यकाल में उनके विदेश दौरों पर 1346 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। मनमोहन सिंह से पहले अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे। वाजपेयी ने 1999 से 2004 के बीच 19 बार विदेश दौरे किए। उनके 5 साल में चार्टर्ड फ्लाइट पर 144 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च हुए थे। PM मोदी का ये साल कैसा बीता? प्रधानमंत्री मोदी पिछले साल नवंबर के बाद से ही विदेश दौरे पर नहीं गए। इस बार मोदी प्रधानमंत्री के तौर पर 226 दिन टीवी पर दिखे, यानी हर दूसरे दिन टीवी पर आए। उन्होंने India Bangladesh summit, India Uzbekistan summit, BRICS summit, ASEAN India summit जैसे बड़े इवेंट को ऑनलाइन संबोधित किया। इस साल प्रधानमंत्री ने कोरोना को लेकर 7 बार देश के नाम संबोधन दिया। उनका सबसे पहला संबोधन 19 मार्च को था, जिसमें 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की अपील की गई थी। कुल 7 संबोधन में मोदी 157 मिनट बोले। वहीं PM मोदी ने 8 बार बीजेपी के कार्यक्रम में भी भाषण दिए। मतलब कोरोना काल में PM मोदी विदेश तो नहीं जा पाए, मगर देश में ही व्यस्त रहे। Bureau report, Jansatya news.
तो इसी के साथ इस रिपोर्ट में बस इतना ही। अगर आपको हमारी रिपोर्ट पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और jansatya news के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।